नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और मैं हूं आपके साथ Vaishali Sharma. रुद्रपुर से दो बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। बता दें, रुद्रपुर में तीस करोड़ की लागत से बनने वाले बहुउद्देश्य भवन का आज खेल मंत्री रेखा आर्या ने भूमि पूजन किया। बहुउद्देश्य भवन का निर्माण दो हज़ार तेईस तक पूरा होना है, जिसका इस्तेमाल दो हज़ार चौबीस में होने वाले राष्ट्रीय खेलों में होगा। बहुउद्देश्य भवन में सभी प्रकार के इंडोर गेम का आयोजन किया जाएगा। खेल विभाग द्वारा रुद्रपुर स्टेडियम में तीन हजार अट्ठासी लाख ग्यारह हजार की लागत से बनने जा रहे बहुउद्देश्य भवन का आज खेल मंत्री रेखा आर्या द्वारा भूमि पूजन किया गया। इस दौरान उन्होंने सभी खिलाड़ियों को भी संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने उत्तराखंड और केंद्र सरकार की तमाम योजनाओं के बारे में लोगों को अवगत कराया। उन्होंने कहा कि सरकार खिलाड़ियों को पंद्रह सौ रुपए खेल छात्रवृत्ति दी जा रही है। प्रदेश के पाँच हजार खिलाड़ियों को सरकार द्वारा छात्रवृत्ति दी जा रही है। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों को अपनी प्रतिभाओं को धार देनी है। दिव्यांग खिलाड़ियों पर बोलते हुए कहा कि दिव्यांग खिलाड़ियों को सामान्य खिलाड़ियों की तर्ज पर प्रोत्साहन राशि सरकार द्वारा दी जा रही है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार खिलाड़ियों के लिए स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड की बनाने की तैयारी कर रहा है, ताकि जरूरत के समय में उक्त धनराशि खिलाड़ियों के काम में आ सके।
पर्पस हॉल का निर्माण किया जा रहा है। आज उसका भूमि पूजन और उसका शिलान्यास का कार्यक्रम था और उस कार्यक्रम के माध्यम से आ, मैं समझती हूँ कि जिस मल्टीपर्पज़ हॉल का निर्माण होगा वो आने वाले समय में हमारे जितने भी इंडोर गेम्स होंगे वह इसमें किए जाएंगे। बच्चों के लिए एक सुविधा परक खेलने का स्थान जो है यहाँ पर हो सकेगा। बैडमिंटन से लेकर टेबल टेनिस तक की जो है प्रतियोगिताएं यहाँ पर होंगी और आने वाले अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन भी इस मल्टीपर्पज़ हॉल के माध्यम से निष्पादित।
वहीं उधम सिंह नगर के पुलभट्टा थाना क्षेत्र में तीन नवंबर की रात को पुलिस टीम पर फायरिंग झोंकने का एक और आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। आरोपी के पास से एक तमंचा और चार कारतूस भी बरामद की गई है। इसके अलावा बदमाश से हल्द्वानी में सराफा व्यापारी पर फायर झोंकने के दौरान इस्तेमाल बाइक भी बरामद की गई है। इससे पहले भी पुलिस टीम ने मुठभेड़ में एक बदमाश को एक अन्य बदमाश को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है, जबकि घटना के दो अन्य आरोपी अभी भी फरार चल रहे हैं। बता दें, उधम सिंह नगर जनपद के बरा में चेकिंग के दौरान पुलिस टीम पर फायरिंग झोंकने वाला एक और बदमाश को पुलभट्टा पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस पुलभट्टा थाना क्षेत्र में गश्त कर रही थी, तभी मुखबिर द्वारा सूचना दी गई कि पुलिस टीम पर फायरिंग करने वाला बदमाश आकाशदीप सिंह सहदोरा में देखा गया है। इस सूचना पर टीम ग्राम अलीनगर शहदोरा पहुंची और आरोपी आकाशदीप सिंह को तमंचे और बाइक के साथ गिरफ्तार किया है। आरोपी ने अपने साथियों के साथ तीन नवंबर की रात में फायरिंग करने की बात कबूल की है। वहीं दो आरोपी रमन कपूर और मनोज अधिकारी अभी भी फरार चल रहे हैं। अभी के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ। धन्यवाद।